खीहर थाना छेतर के बरहर गाउं में भुनी विवाद को ले कर दो पक्चों में जमकर मारपीट हो गई मारपीट में दोनों और से महिला समेत आधि दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए सभी घायलों को इलाज उन गाउं सियस्ची में कराया गया घायलों की पहचान एक पक्च के काजल कुमारी भोगी महतो बुधनी देवी मौसम कुमार वा अंजू देवी के रूप में हुई है हम लोग गए थे दोस्तों लोग को साथ भूमने मैं हम अमी घर पे गए थे मेरा पापा दुकान पे थे तो लोग मतलब दील से विचार में कर रहा था कि वो लोग हम आज जाके मारेंगे घर दूसके मारेंगे वो लोग लाठी उठी इटा उठा लेके आया चार महिला थी वोग मेरे पापा पर ने पापा को लिमारा रहा था है तो पूंस या तब लोग वह बात्चा दौर के आया है वहाँ तब तो हम लोग घर लिया इसीज़े इटा बरसाने लगाए ये सब को फार दिया सब क्या नाम हो आपका शिप्संकर साथ अपके पापा विगायल है शि जगरा बड़ा चुडाने गई थी तो यह भी घायल हो किस गाउं के आप लोग अमर्पिट इसमें सरपुटा है महिला है पूरो से घायल है क्या करन हो दखिये साब यह जमीन जानकी मातों जानकी मातों कभी भी मिलकर संतोस मातों दोनों मिलकर सीव संकर साव का नाम से जमी तोरे मेरे भाई कम से कम 16 बरीज पहले मर गया वह भाई को नाम से वह दूसरी और लारणिया को रहने वाली हरलाखी का है वह मेरा जमीन उसको नाम से जमीन का विवाद है तो कोनकों लोग घायल है आप में आज मार्पिट हुई है मेरा भागो घायल है और मेरा भाय घायल है मेरी परवार को हाथ चाकू से कार दी है रोड से हमला करती है वो लोग रोड से सब को कपार उपार फोर दिया है मेरे लर्का डिप्टी से आ रहा था उसको जितने पैसे कोरी था वो अतिक है काम कर रहा है बजाज कंपनी से जितने टर्फिंग पैसा था, वह भी लोग लोग छिन लिया है। ते और रिवे 205 लोग AG मार्पिट किया है। धाके सिपसंकर शाव का पिता क्दा नाम धाजी का नाम मेरे को इतना ध्यान में है। पर देखने वाले तो पेज को लाइक करें यूटूब से देख रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले